इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उप्योग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उप्योग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम नहीं है. तब तक दवा को नियमित रूप से ले जाना महत्वपूर्ण है. इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफेक्ट में मिचली आना, ओल्टी, पेट में दर्द, अपच, सीने में जलन, भूक में कमी, और डायरियाद दस्थ शामिल हैं. अगर आप इस दवा को दीवत कालिक उपचार के लिए ले रहे हैं, तो आपका डॉक्टर नियमित रूप से अपने किड्नी फंक्शन, लिवर फंक्शन और रक्त के घटकों की निगरानी कर सकता है. दीर्ग कालिक उप्योग से पेट में रक्त अस्राव और किड्नी की समस्याएं जैसी गंभीर जटिलत में दर्द, सूजन और सूजन से राहत के लिए इस्तेमाल की जाने वाली एक कॉंबिनेशन दवा है. यह मस्तिश्क में कुछ ऐसे रसायनों को ब्लॉक करती है, जिन से दर्द और बुखार उत्पन होते हैं. यह रूमेटोरड आर्थराइटिस और और ऑस्टियो आर्थरा अधिक्तम फायदे के लिए इसे डॉक्टर के बताय दिशानिर देश के अनुसार ही लें. आवश्यक्ता से अधिक या अधिक समय तक यह न लें क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है. आमतोर पर आपको सबसे कम पौवा वाली डोज लेनी चाहिए जो थोड़े समय के लिए सही ध पर दूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइट इफेक्ट अपने आप समाप्थ हो जाते हैं. अगर साइट इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षन बिगरने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें. LDJCIC ASP के सामाण्य साइट इफेक्ट मिचली आना उल्टी पेट में दर्द अपच सीने में जलन भूख में कमी डायरिया दस्त. LDJCIC ASP टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें इस दवा की खुराक और अनुपान की अबधी के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें. इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएं, कुछ लें या तोड़ें नहीं. LDJCIC ASP टैबलेट को भोजन के साथ लेना बहतर होता है. पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद.